तर्क यह जब कासी में भगवान सीव के साथ 23 कोटी डेवी देवता के बिद्दमान है तो चान्दमिया साही की भगवान के उपर मूर्ती की आवसकता क्या है भगवान को आश्युरवात देंगे अमृत्य व्यक्ति की पूजा क्या स्विकार होती है बीते रभीवार को वारानसी के लोटियां इलाके से एक बड़ा गड़े समंदीर से साई परतिमा को हटाये गया और यहां जिम्मेदारी किसी और नहीं बलकि किंदिर ब्रामण महासबा और सनातन रश्चत दल के खुद को परदेश अध्याश करने वाले अजय शर्मा जी ने स्विवग्त कैसा महादेव क्याम में अपसोफ नहीं होता और देवता का अधेश का पालन हो रहा है संनातन धर्म पर सब्ली करण भी विश दिन आपने क्या किया था और ऐसा बताया जाहरा है कि आपने सुहितार भी कि चार मंदिर इस खाशी शेतर से आपने उसी पर आरा ह अपने घर में सफाई नहीं कर सकते हैं दिवाली की कितने दुर्भाग की बात हैं इसके पीछे तर्क है जब कासी में भगवान सीव के साथ 33 कोटी डेवी देवता आके बिद्दमान है तो चान्दमिया साही की भगवान के उपर मूर्ती की आव सकता है भगवान को अर्श्रवात देंगे अम्रित व्यक्ति की पूजा क्या स्विकार होती है जीता में ग्यारा साल से वह मूर्ती वहां पे थिस्ताफित पहले क्यों नहीं आप लोग ने किया यह कौन कहरा है पहले नहीं किया लगातार निरंतर प्रयास शल्ला था निरंतर सबको आ आपको मालूम होना चीए कि बड़ा गड़े इस मंदिर में लगभग चालीस महंत हैं चालीस को एक करने में कितना महिनत करना होगा यहां तो विश्णाजी की भी पारी है एक से कहना है कि सारे महंतों का सपोर्ट आपके साथ है प्रसासन स्वैम वहां पारी पढ़ती है वि मंदिर के महंतों तक तो जा रहा था लाको लाको रुपए तो इतनी बड़ी-बड़ी मूर्ती और मुझेक लगवाने के क्या हो सकता है अजय जी ये बार-बार पुलिस परसासन कह रही है कि जन भावना के आहत होने का मामला है और आपको पुलिस परसासन को संग्यान में डाल देना चाहिए जन भावना तो अगर वो एक लाख लोगों की जन भावना आत हो रही है तो मैं इसी कासी में वादा कर रहा हूं कि इसी चौक ठाने के सामने 25 लाख लोगों के साथ जो बैटके धरना दूगा तो उनकी आत का कौन जिम्मेदार होगा बस ये बता दीजे पुलिस का जो बयान है आलादिकारियों का इसा करने वालों के खिलाब करवाई कि ये और ऑगे भी की जाएगी जन भावना कहा आतोरी कोई हमको यह तो बताए प्ठोर्थम कर लिए तैयार है अब भागवान काम कर लिए मुक्ती मिल जाएगी तरगेट अभी लोग जेल भेजेंगे क्या भेज पूर्थों को पूर्ण करने वाली है निर्भिक की जननी है मोक्ष की खान है मुर्ति कहां गई अभी महादेव को छोड़ के भग जाए जो पूरवे करतार कासी कभव न छोड़िये विसुनात को दरबार तो मैं भगने वाला नहीं हूं कि अगर मुर्ति से आपको तकलीफ है तो मुर्ति उनको स्वागत है हम तो कितनी बार बोले कि भईया पूजा करो मैं टाली से तुमारे आभेद दे रहा हूं मैं कहां भी रोद कर रहा हूं तुमारी पूजा से स्वागत है ले जाओ हम पैसा टाली का भी देने को त्यार है रहा है हम तो खुद पक्ष में नहीं है हम ने किसी मुर्ति का नादर नहीं किया तो एक्षा से महंत लोग राजी हुए मुर्ति को ढख करके फिर उसको हटाया गया गंगा में भिसर्जन किया गया अगे से साइभ भकतों को आगर आगो चाहें तो आप सुपूर्ट कर देंगे आपसी समधिके घर पहुचा देंगे उनके हम तो पहले से बोलना है आप पूजा करो अपने घर में करो व्यक्तिगत करो हम कहां मना कर रहे हैं भगवान सीख इसने क्या कहा है सो पूजने वाले हैं डेवता को प्राप्त होते हैं मजंको पूजनेले भगवान को पूजने वाले हैं जो ब्यक्रेट को पूजनेज्य यह हमारे साथ दज्जाशर्मा जो अरेस्ट हो चुके हैं साहीं मूर्ती को हटाने को लेकर और इंका साफ तोर पर कहना है कि अगर साहीं भक्त उनके पास आते हैं वो पुरे आधर और सम्मान के साथ मंधिरों से मूर्ती साहीं बाबा की निकाल कर उन तक सौपेंगे लेकिन यह अभियान चाहें जितनी भी कठोरतम कारवाई पुलिस करें जारी ही रहेगा रोशंग्या स्वालवा रांसी